नमस्कार, bhavishyavani में आपका स्वागत है। रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूं आपका भविष्य, आपके राशि का भविष्य बताने के लिए। आज कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नौवीं तिथि और मंगलवार का दिन है। नौवीं तिथि आज देर रात 1:10 तक रहेगी। आज अक्षय नवमी का व्रत किया जाएगा। आज रात 8:01 तक शतभिखा नक्षत्र रहेगा। याद दिला दूं कि शतभिखा एक पंचक नक्षत्र है। उड़ीसा में आज जगत धात्री माता की पूजा भी की जाती है। इसके अलावा आज से विष्णु त्रिरात्रि भी शुरू हो गई है। आगे हम इसी पर विस्तृत चर्चा करेंगे। साथ ही आज अगर आपका बर्थडे है तो क्या करें, और अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो क्या खास करें, क्या है आपका आज का लकी कलर और क्या है आपका आज का लकी नंबर। आज अगर बिजनेस शुरू करना है तो कितने बजे शुरू करें, नाम के अक्षर के हिसाब से क्या आज दुश्मन जेर होगा या दोस्त की किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा, किस अक्षर का आज क्या है भविष्य। जारी रहेगी चर्चा हमेशा की तरह वास्तुशास्त्र और samudrik shatra की। आज कौन सी दिशा होगी शुभ और आज आपको खाने में क्या नहीं खाना है, और ये सब जानने के लिए रोज की तरह आज भी हमें बढ़ना होगा एक कदम आगे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सही वक्त पर किया गया काम हमेशा सही फल देता है। ज्योतिष गणित पक्ष ने आकाशीय पिंडों के बीच बहने वाली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड के मूवमेंट को कैलकुलेट करके ये जान लिया है कि किस समय कौन सा काम करना अच्छा होगा। आज हम सबसे पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की, यानी कि याई जैद योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 23 नवंबर की सुबह 6:50 से सुबह 10:02 तक रहेगा। और इसके बाद बात करते हैं सर्वार्थ सिद्धि योग, यानी कि सारे काम बनाने वाले योग की। तो बता दूं कि आज ये योग नहीं बन रहा है। अब ये योग 23 नवंबर की शाम 5:16 से अगली सुबह 6:25 तक रहेगा। इस क्रम में आइए अब चर्चा करते हैं आज के शुभ मुहूर्त यानी कि फेवरेबल टाइम की। अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 22 नवंबर की शाम 7:07 से रात 9:41 तक रहेगा। नया बिजनेस शुरू करने के लिए भी आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त कल यानी कि 22 नवंबर की सुबह 9:17 से दोपहर 12:37 तक रहेगा। कंस्ट्रक्शन शुरू कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 23 नवंबर की सुबह 6:50 से सुबह 8:43 तक रहेगा।
किसी इंडस्ट्रियल इंस्टीट्यूशन में लेन देन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 23 नवंबर की सुबह 6:50 से सुबह 8:43 तक रहेगा। सिजेरियन ऑपरेशन कराने के लिए आज अच्छा मुहूर्त सुबह 9:21 से दोपहर 2:34 तक और एक बार फिर दोपहर बाद 3:59 से रात 8:31 तक रहेगा। जॉब ज्वाइन करने के लिए आज अच्छा मुहूर्त नहीं है। अब यह मुहूर्त 23 नवंबर की रात 9:02 से रात 11:27 तक और एक बार फिर देर रात 1:45 से अगली सुबह 6:51 तक रहेगा। मेडिकल ट्रीटमेंट शुरू कराने के लिए अब अच्छा मुहूर्त 24 नवंबर की शाम 7:07 से देर रात 1:41 तक और एक बार फिर देर रात 3:57 से अगली सुबह 6:52 तक रहेगा। और अब बात आती है अशुभ समय की। आकाश में कभी-कभी ग्रहों की मिलीजुली इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कुछ क्षणों के लिए नेगेटिव हो जाती है। इस अशुभ क्रांति साम्य से एक नेगेटिव स्पार्क पैदा होता है। इससे चारों तरफ नेगेटिविटी फैल जाती है। इस समय में कोई भी शुभ कार्य करने से सफलता नहीं मिलती। आज कोई अशुभ समय नहीं रहेगा। अब ये अशुभ समय 23 नवंबर की दोपहर बाद 3:17 पर होगा। वैसे तो इससे सभी राशियां प्रभावित होंगी, लेकिन वृष, वृश्चिक, मकर और कुंभ राशियां विशेष रूप से प्रभावित होंगी। ध्यान रहे, इस समय के 12 मिनट पहले और 12 मिनट बाद तक कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही एक बात और बता दूं कि काम शुरू करते वक्त राहुकाल का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। राहुकाल के दौरान कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए। अगर कोई काम पहले से चल रहा है तो उसे जारी रख सकते हैं। आज दिल्ली में राहुकाल होगा दोपहर 2:46 से शाम 4:05 तक। मुंबई दोपहर बाद 3:11 से शाम 4:35 तक। चंडीगढ़ दोपहर 2:45 से शाम 4:04 तक। लखनऊ दोपहर 2:33 से दोपहर बाद 3:53 तक। भोपाल दोपहर 2:49 से शाम 4:12 तक। कोलकाता दोपहर 2:06 से दोपहर बाद 3:29 तक। अहमदाबाद दोपहर बाद 3:09 से शाम 4:31 तक। और चेन्नई में राहुकाल होगा आज दोपहर 2:46 से शाम 4:12 तक। ये था कुछ शहरों का राहुकाल। और अब आज की यात्रा की शुभ दिशा क्या है, तो आज वो शुभ दिशा है पश्चिम यानी कि वेस्ट। और आइए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशिफल का। सबसे पहले बात रोज की तरह आज भी मेष राशि की।
मेष राशि वालों, आज आपका दिन बढ़िया रहने वाला है। आज आप किसी काम के बारे में नए सिरे से सोच सकते हैं। मार्केट में किसी तरह का निवेश करने जा रहे हैं तो पूरी तरह से रिसर्च के बाद ही निवेश करें, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। स्वास्थ्य के लिहाज से आज का दिन अच्छा रहने वाला है। लंबे समय के बाद खुद को तरोताज़ा महसूस करेंगे। दूसरों का सहयोग करने पर आज सबके बीच आपकी छवि अच्छी बनी रहेगी। हर कोई आपसे प्रसन्न रहेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है रेड और लकी नंबर है 3। वृष राशि वालों, आज आपका दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। किसी ज़रूरी काम या मीटिंग की वजह से आपको आउट ऑफ स्टेशन या फिर विदेश यात्रा पर भी जाना पड़ सकता है। ऑफिस में आपको पहले की अपेक्षा ज़्यादा काम मिल सकता है, लेकिन आप समय रहते सब कुछ अच्छे से निपटा लेंगे। इस राशि के जो लोग स्टेशनरी का बिजनेस करते हैं उनके लिए दिन ज़्यादा लाभकारी रहेगा। आपको काम में ज़्यादा तरक्की मिलेगी। पुराने दोस्त से मुलाकात होने के भी संकेत बन रहे हैं। दोस्तों के साथ आप अच्छा समय बिताएंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है पिंक और लकी नंबर है 1। मिथुन राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। जो लोग लंबे समय से नौकरी की तलाश में हैं उनकी तलाश आज पूरी हो सकती है। जो छात्र सरकारी नौकरी के लिए कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनको भी आज कोई अच्छी खबर मिल सकती है। आज आप जो भी काम शुरू करेंगे उसे समय रहते पूरा कर लेंगे। ऑफिस में आपको किसी बड़े अधिकारी या सहकर्मी का सहयोग मिल सकता है। आज बैंकों से जुड़े कामों का निपटारा करने के लिए दिन अच्छा रहने वाला है। आपको सब लोगों का सहयोग मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है येलो और लकी नंबर है 4। कर्क राशि वालों, आज आपका दिन मिलीजुली प्रतिक्रिया देने वाला रहेगा। शुरुआत में आपको लगेगा कि आपके काम पूरे हो रहे हैं, लेकिन शाम होते होते यह कुछ काम पूरे होने से रह सकते हैं। आज कोई भी जरूरी काम करने से पहले घर के बड़ों या किसी अनुभवी व्यक्ति से राय जरूर ले लें। आपके दिमाग में खुद ब खुद नए नए आइडियाज़ आते रहेंगे। जो लोग सरकारी नौकरी में हैं उनके लिए दिन ठीक रहने वाला है। बिजनेस में आगे बढ़ने के लिए आपको किसी की मदद मिल सकती है। आज के लिए आपका लकी कलर है व्हाइट और लकी नंबर है 2। सिंह राशि वालों, आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा। इस राशि के जो छात्र विदेश में हायर एजुकेशन के लिए जाना चाहते हैं वो किसी से इस बारे में राय ले सकते हैं। आज रुपए पैसों के लेन देन में आपको थोड़ी सावधानी रखने की ज़रूरत है। किसी को पैसे उधार देने से पहले अच्छे से जांच पड़ताल कर लें। बदलते मौसम में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखने की ज़रूरत है। व्यापार में आज अचानक आय के नए स्रोत मिलेंगे। आज आपकी आर्थिक स्थिति काफ़ी अच्छी रहेगी। आज के लिए आपका लकी कलर है स्काई ब्लू और लकी नंबर है 7।
कन्या राशि वालों, आज आपका दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। आज आपके काम जरूर सफल होंगे। जो लोग लंबे समय से अपनी कन्या के लिए वर की तलाश कर रहे हैं, उनकी तलाश आज पूरी हो सकती है। कन्या के लिए आपको सुयोग्य वर मिल सकता है। कोर्ट कचहरी के मामलों में भी आपको अच्छी खबर मिल सकती है। आज आपको जीवन साथी का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। दाम्पत्य रिश्ते में मधुरता आएगी। आप उनके साथ किसी ट्रिप पर जाने की प्लानिंग भी बना सकते हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है पर्पल और लकी नंबर है 5। तुला राशि वालों, आज आपका दिन सामान्य रहेगा। आज किसी प्रभावशाली व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है। आने वाले समय में वो आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होगा। जो लोग टूर एंड ट्रैवल के बिजनेस से जुड़े हैं उनके लिए दिन अच्छा रहने वाला है। बिजनेस से जुड़े लोगों को कुछ बड़े प्रोजेक्ट मिल सकते हैं। आज अपनी वाणी पर संयम रखें। आपके मुंह से निकली हुई एक गलत बात आपके रिश्तों को ख़राब कर सकती है। आज परिवार का माहौल ठीक रहेगा। लवमेट्स के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्राउन और लकी नंबर है 8। वृश्चिक राशि वालों, आज आपका दिन थोड़ा अच्छा रहेगा। आज आपको मन मुताबिक परिणाम मिलेंगे। अगर आप अपने बिजनेस को किसी दूसरी जगह पर शिफ्ट करना चाह रहे हैं तो एक बार जगह अच्छी तरीके से देख लीजिए। किसी के साथ पार्टनरशिप के लिए दिन अच्छा रहेगा। नौकरी पेशा महिलाओं के लिए भी दिन बढ़िया है। बॉस और अन्य सहयोगियों के साथ आपके रिश्ते बेहतर रहेंगे। ऑफिस में किसी काम के लिए आप खुद से जिम्मेदारी ले सकते हैं। दाम्पत्य जीवन आज बेहतरीन रहने वाला है। आज के लिए आपका लकी कलर है मैजेंटा और लकी नंबर है 4। धनु राशि वालों, आज आपका दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आज आपके मन में नए नए विचार आएंगे जिन्हें आप अपनी दिनचर्या में उतारने में कामयाब रहेंगे। जो लोग राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं उनके लिए आज का दिन तरक्की दिलाने वाला रहेगा। आज आपकी पार्टी आपको कोई बड़ा पद भी दे सकती है। जनता के बीच आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। जो लोग लोहे के व्यापार से जुड़े हैं उनके व्यापार में वृद्धि होगी। फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को कोई काम मिल सकता है। इससे आप खुद के सपनों को पूरा कर पाएंगे। आज के लिए आपका लकी कलर है ब्लू और लकी नंबर है 2। मकर राशि वालों, आज आपका दिन सामान्य रहने वाला है। किसी सरकारी परीक्षा की तैयारी करने वाले छात्रों को पहले से ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आज स्वास्थ्य पर ध्यान देने की भी ज़रूरत है। आज किसी भी तरह की लापरवाही करने से आपको बचना चाहिए। लवमेट्स के लिए आज का दिन शानदार रहने वाला है। जो लोग थोक विक्रेता हैं उनको आज विशेष लाभ होगा। किसी दूसरे शहर से सामान मंगवाना है तो आज इससे जुड़े निर्णय ले सकते हैं। संपत्ति से जुड़े मामलों में जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है सी ग्रीन और लकी नंबर है 9।
कुंभ राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा रहेगा। आज घर और बाहर हर जगह आपकी तारीफ होगी। हर कोई आपसे अच्छा व्यवहार करेगा। आज समाज से जुड़े कार्यों को करने के लिए दिन उत्तम है। आप किसी एनजीओ की शुरुआत या किसी सामाजिक संगठन से जुड़ सकते हैं। आज ऑफिस में काम करने में आपका कोई सानी नहीं होगा। आपके जूनियर्स भी आपसे काम सीखना चाहेंगे। किसी काम के लिए आपको ऑफिस में अवार्ड भी मिल सकता है। छात्रों को आज किसी प्रतियोगिता में भाग लेने का मौका मिलेगा। आज के लिए आपका लकी कलर है ऑरेंज और लकी नंबर है 3। मीन राशि वालों, आज आपका दिन अच्छा बीतेगा। कला और साहित्य से जुड़े लोगों को आज सफलता मिलेगी। आपको किसी बड़े ग्रुप से जुड़ने का मौका मिलेगा। आज ज़्यादा से ज़्यादा समय आप अपने घर वालों के साथ गुजार सकते हैं। आप सबके साथ कहीं घूमने जाने का प्लान भी बना सकते हैं। आज धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। आप किसी धार्मिक अनुष्ठान का हिस्सा बन सकते हैं। किसी प्रोडक्ट की मार्केटिंग के लिए भी दिन अच्छा है। आपकी पदोन्नति के आसार भी बन रहे हैं। आज के लिए आपका लकी कलर है सिल्वर और लकी नंबर है 2। और अब बात उनकी जिनका जन्मदिन है। जिनका जन्मदिन है वो चिड़ियों को दाना खिलाएं और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है वो आज एक पेड़ लगाएं तो साल भर सुख और सौभाग्य बढ़ता ही रहेगा। और आइए अब चलते हैं अंकों की रहस्यमयी दुनिया में। मूलांक 1 वालों आज व्यापार में नए अवसर मिलेंगे, इससे धन लाभ होने की उम्मीद बढ़ सकती है। मूलांक 2, आज आपका मन शांत रहेगा। ऑफिस में किसी काम को लेकर कंफ्यूजन हो सकती है। मूलांक 3, आज रहन सहन में कुछ बदलाव होने से लोग आपसे काफ़ी प्रभावित होंगे। मूलांक 4, आज आपका दिन ठीक ठाक होगा। आपके रुके हुए काम आज पूरे हो जाएंगे। मूलांक 5, घर में आज खुशी का माहौल बना रहेगा। सभी सदस्यों में तालमेल की स्थिति बनी रहेगी। मूलांक 6, व्यापारी वर्ग से जुड़े लोगों को आज काम के सिलसिले में यात्रा करनी पड़ सकती है। मूलांक 7, आज आपका स्वास्थ्य बेहतरीन रहने वाला है। अपने खान पान पर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। मूलांक 8, अगर आप कहीं घूमने जा रहे हैं तो घर के मुख्य दरवाजे को अच्छी तरह से बंद कर दें। मूलांक 9, आज का दिन खुशियों से भरा रहेगा। ये खुशी आपके किसी करीबी रिश्तेदार के आने की होगी। और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में आज सबसे पहले बात करेंगे नीले रंग की। नीला रंग आत्मिक शांति का प्रतीक है। अस्थमा, सिर दर्द, तनाव और हाई ब्लड प्रेशर में भी ये रंग सहायक है। वहीं बैंगनी रंग उदासीनता को कम करता है। काला रंग अकेलेपन को बढ़ाता है। वास्तुशास्त्र में अधिकतर इस रंग को अवॉइड ही किया जाता है। वहीं सफ़ेद रंग की बात करें तो ये शांति, सादगी और पवित्रता का प्रतीक है। नारंगी रंग महत्वाकांक्षाओं और अहंकार में वृद्धि करता है, जबकि भूरा रंग निष्पक्षता को दर्शाता है। तो अब यहाँ कौन सा रंग घर के किस दिशा के वास्तु के लिए समीचीन है, इसकी भी चर्चा कर लेते हैं।
काले रंग के लिए उत्तर दिशा श्रेयस्कर है, नीले रंग के लिए पश्चिम दिशा श्रेयस्कर है, भूरे रंग के लिए पश्चिम और मध्य के बीच में जहां सेंटर है वहां तो येलो, उसके नीचे वहां पर ब्राउन कलर और जस्ट उसके ऊपर जहां ग्रीन कलर पूर्व में है और सेंटर में पीला, इन दोनों के बीच में ब्राउन कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ऑरेंज कलर ईस्ट में ग्रीन के जस्ट नीचे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरीके से कलर्स का पैटर्न घर में सही रखने से चीज़ें बेहतर होती हैं। ऑरेंज कलर का साउथ दिशा में भी इस्तेमाल किया जा सकता है, दक्षिण दिशा में सबसे माकूल इस्तेमाल होगा।
और अब आज के दिन की सबसे विशेष बात, आज कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि और मंगलवार का दिन है। नौमी तिथि आज देर रात 1:10 तक रहेगी। आज अक्षय नवमी का व्रत नहीं किया जाएगा। आज अक्षय नवमी का व्रत किया जाएगा। दीपावली के ठीक 10 दिन बाद मनाई जाने वाली अक्षय नवमी का शास्त्रों में बड़ा महत्व बताया गया है। पुराणों में इस दिन से ही द्वापर युग की शुरुआत मानी जाती है। अक्षय का अर्थ होता है जिसका क्षरण न हो। इस दिन किए गए कार्यों का अक्षय फल प्राप्त होता है। इसे इच्छा नवमी, आंवला नवमी, कूष्मांड नवमी, आरोग्य नवमी और धातृ नवमी के नाम से भी जाना जाता है। आज के दिन किए गए व्रत के पुण्य से सुख, शांति, सद्भाव और वंश वृद्धि का फल प्राप्त होता है। आंवला नवमी के दिन विशेष रूप से भगवान विष्णु और आंवले के वृक्ष की पूजा अर्चना करने का विधान है। साथ ही आज के दिन तर्पण और स्नान दान का भी बड़ा महत्व है। संभव हो तो आज किसी तीर्थ स्थल पर जाकर स्नान करना चाहिए, लेकिन अगर आप कहीं दूर नहीं जा सकते तो घर पर ही अपने नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल डालकर स्नान जरूर कीजिए। इससे आपको अक्षय फलों की प्राप्ति होगी। शास्त्रों में उल्लेख मिलता है कि अक्षय नवमी के दिन श्री विष्णु द्वारा कूष्मांड नामक दैत्य का अत्याचार समाप्त किया गया था, जिसके बाद उस दैत्य के रोम से कूष्मांड की बेल निकली थी, इसलिए उसे कूष्मांड नवमी भी कहते हैं। कूष्मांड को आम भाषा में पेठा या कद्दू कहते हैं, जिसकी सब्जी बनाई जाती है। आज के दिन कूष्मांड यानी पेठे का दान करना चाहिए। दान के साथ ही गंध, पुष्प और अक्षत आदि से कूष्मांड का पूजन भी करना चाहिए। इससे उत्तम फलों की प्राप्ति होती है। कूष्मांड नवमी के अलावा उड़ीसा में आज जगत धात्री माता की पूजा भी की जाती है। बता दूं कि जगत धात्री माँ दुर्गा का ही एक स्वरूप है। आज अक्षय नवमी के दिन से मथुरा प्रदक्षिणा यानी मथुरा की परिक्रमा भी शुरू हो जाती है। इसके अलावा आज शुभ फलों की प्राप्ति के लिए आपको कौन से विशेष उपाय करने चाहिए, इसकी भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको आज से जुड़ी एक महत्वपूर्ण बात और बता दूं।
आज से विष्णु त्रिरात्रि भी शुरू हो गई है। आज कार्तिक शुक्ल पक्ष की नवमी से द्वादशी तक 3 दिनों के दौरान श्री विष्णु भगवान की प्रतिमा के साथ तुलसी जी की पूजा करने का विधान है और आखिरी दिन तुलसी विवाह के पश्चात सुपात्र ब्राह्मण को विष्णु जी की प्रतिमा का दान किया जाता है। तो ये थी आज किए जाने वाले अक्षय नवमी या आंवला नवमी व्रत के बारे में चर्चा। और अब बात करते हैं आज पड़ने वाले नक्षत्र की। आज रात 8:01 तक शतभिषा नक्षत्र रहेगा। आकाशमंडल में स्थित 27 नक्षत्रों में से शतभिषा 24वां नक्षत्र है। इसका अर्थ होता है 100 चिकित्सक। ये नक्षत्र अपने आप में बहुत सी वस्तुओं को समा लेने की क्षमता रखता है। इस नक्षत्र में नामकरण, मुंडन, कोई नया सामान खरीदना और विद्या आरंभ करना बेहद शुभ माना जाता है। आपको बता दूं कि शतभिषा नक्षत्र के स्वामी राहु हैं, जो कि एक छाया ग्रह है और इसके चारों तरफ कुंभ राशि, इसके चारों चरण कुंभ राशि में ही आते हैं, लिहाजा इसकी राशि कुंभ है। शतभिषा नक्षत्र के प्रबल प्रभाव में आने वाले जातक साहसी, सात्विक जीवन जीने वाले, सदाचारी, धार्मिक, चतुर, रहस्यमय और आत्मविश्वास से भरपूर होते हैं। इसके अलावा शतभिषा नक्षत्र का प्रतीक चिन्ह खाली वृत्त या गोलाकार आकृति को माना जाता है, जबकि पेड़ पौधों में इसका संबंध कदम्ब के पेड़ से बताया गया है। लिहाजा जिन लोगों का जन्म शतभिषा नक्षत्र में हुआ है, उन लोगों को शतभिषा नक्षत्र के दौरान कदम्ब के पेड़ की उपासना करनी चाहिए। अगर आपको कदम्ब का पेड़ न मिले तो अपने मन में ही हरे भरे कदम्ब की आकृति का ध्यान करें। साथ ही कदम्ब के पेड़, उसकी लकड़ी या उससे जुड़ी किसी भी अन्य चीज़ को इस दौरान नुकसान पहुंचाना अवॉइड करें। ऐसा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होगी, साथ ही आपकी तरक्की भी सुनिश्चित होगी। इसके अलावा आपको याद दिला दूं कि शतभिषा एक पंचक नक्षत्र है। धनिष्ठा से लेकर रेवती तक के 5 नक्षत्रों को पंचक नक्षत्र कहा जाता है। पंचक की श्रेणी में शतभिषा दूसरा पंचक है, इसलिए आज पंचक है। पंचक के दौरान घर में लकड़ी का कार्य या घर में वुडवर्क नहीं कराना चाहिए और ना ही लकड़ी इकट्ठी करनी चाहिए। अगर आप ये कार्य इस समय करेंगे तो ये अच्छा नहीं माना जाता। अतः 24 नवंबर की शाम 4:01 तक आपको इन सब बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो ये थी आज पड़ने वाले शतभिषा नक्षत्र और पंचक की चर्चा। और अब बात करेंगे आज आंवला नवमी के दिन किए जाने वाले विशेष उपायों की। लेकिन उससे पहले आपको आंवले के बारे में बता दूं कि आंवले के वृक्ष में तुलसी एवं बेल दोनों के गुण एक साथ पाए जाते हैं और ये दोनों चीज़ें स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत ही लाभकारी हैं। इनमें पाए जाने वाले औषधीय गुणों में बहुत सी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का इलाज छिपा हुआ है और आंवले में तो इन दोनों के गुण पाए जाने के कारण ये और भी फायदेमंद सिद्ध होगा। आपको बता दूं कि एक आंवले में 2 संतरे जितनी मात्रा में विटामिन सी होता है, साथ ही आयरन, जिंक, कैरोटीन, फाइबर, Vitamin B complex, calcium, antioxidants, ये सब भी बहुत अच्छी मात्रा में आंवले के अंदर पाए जाते हैं। इसलिए आज के दिन आंवले का फल खाने से बुखार, जोड़ों के दर्द, बीपी और हृदय संबंधी समस्याओं में फ़ायदा मिलता है। लेकिन यहाँ एक ध्यान देने योग्य बात ये भी बता दूं कि आंवला खाने के 2 घंटे तक बाद तक दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। और अब बात करेंगे आज किए जाने वाले उपायों की। अगर जीवन साथी के साथ अब आपका पहले जैसा प्यार नहीं रहा, बात बात पर आपके झगड़े होते रहते हैं और रिश्तों की डोर धीरे धीरे करके कमज़ोर पड़ रही है, तो आज के दिन आपको आंवले के पेड़ के तने पर 7 बार सूत का धागा लपेटना चाहिए। साथ ही घी का दीपक जलाकर आंवले के वृक्ष की आरती भी करनी चाहिए। आज के दिन ऐसा करने से आपके रिश्ते की डोर मजबूत होगी और आपके बीच पहले जैसा प्यार स्थापित होगा। अगर आप अपनी धन संपदा में बढ़ोतरी करना चाहते हैं, यश और ज्ञान की प्राप्ति करना चाहते हैं, तो आज के दिन आपको आंवले का वृक्ष लगाना चाहिए। आज के दिन आंवले का वृक्ष लगाना वास्तु की दृष्टि से भी बड़ा ही शुभ माना जाता है। लेकिन जो लोग किसी कारणवश आज के दिन आंवले का वृक्ष न लगा पाएँ, वो आज के दिन आंवले का वृक्ष लगाने का संकल्प ले लें और बाद में जब भी आपको समय मिले तो वृक्ष जरूर लगाइए। आज के दिन ऐसा करने से आपकी धन संपदा में बढ़ोतरी होगी, साथ ही यश और ज्ञान की प्राप्ति अवश्य होगी। अगर आप अपने घर परिवार में सुख शांति बनाए रखना चाहते हैं तो आज अक्षय नवमी के दिन आपको आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर भोजन करना चाहिए। लेकिन अगर आपके आसपास आंवले का पेड़ उपलब्ध न हो या फिर आंवले के पेड़ के नीचे बैठकर भोजन करना आपके लिए संभव न हो, तो आप आज के दिन आंवले का फल खरीदकर घर लाइए। आज के दिन ऐसा करने से आपके घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। अगर आप अपनी आयु में वृद्धि करना चाहते हैं और अपने स्वास्थ्य को बेहतर रखना चाहते हैं तो आज के दिन स्नान आदि के बाद आंवले के पेड़ के पास जाकर उसकी विधिवत पूजा करें। साथ ही उसकी जड़ में दूध मिला हुआ जल अर्पित करें। आज के दिन ऐसा करने से आपकी आयु में वृद्धि होगी और आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। अगर आप एक अच्छी और सुडौल संतान की चाहत रखते हैं तो आज के दिन स्नान आदि से निवृत्त होकर आंवले के पेड़ के नीचे पूर्व दिशा की ओर मुंह करके बैठ जाएं और वृक्ष का पूजन पुष्प आदि से पूजन करें। साथ ही कपूर से आरती करते हुए वृक्ष की 7 बार परिक्रमा भी करें। आज के दिन ऐसा करने से आपको जल्दी ही एक अच्छी और उत्तम संतान की प्राप्ति होगी। अगर आपके मनपसंद विवाह में एक के बाद एक परेशानी आती जा रही है तो आज के दिन आंवले के पेड़ के तने में रोली का तिलक लगाएं और दोनों हाथ जोड़कर मनपसंद विवाह में आ रही परेशानी से छुटकारा पाने के लिए प्रार्थना करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके मनपसंद विवाह में आ रही परेशानियों का जल्द ही अंत हो जाएगा।
अगर आप अपने सुख सौभाग्य में बढ़ोतरी करना चाहते हैं और अपने दाम्पत्य जीवन को सुखद बनाना चाहते हैं तो आज के दिन आंवले की जड़ में जल चढ़ाइए। साथ ही विष्णु जी के इस मंत्र का 11 बार जप करें। ओम नमो भगवते नारायणाय, ओम नमो भगवते नारायणाय। आज के दिन ऐसा करने से आपके सुख सौभाग्य में बढ़ोतरी होगी और आपका दाम्पत्य जीवन सुखद बना रहेगा। अगर आप अपने बच्चों के बेहतर स्वास्थ्य की इच्छा रखते हैं तो आज के दिन आंवले के पेड़ की धूप दीप से आरती करें। साथ ही अपने बच्चों के साथ बच्चों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए दोनों हाथ जोड़कर भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए प्रार्थना करें। आज के दिन ऐसा करने से आपके बच्चों का स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो ये सारी चर्चा थी आज शतभिका नक्षत्र, पंचक और अक्षय नवमी व्रत के बारे में। साथ ही आज के दिन कौन से विशेष उपाय करके आप अपने जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं, इसकी भी हमने चर्चा की है। उम्मीद है कि आप इन उपायों को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे।
और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अक्षर आपके आज के भविष्य के बारे में। और ABCD ही क्यों, नाम का पहला अक्षर ही क्यों? क्योंकि आज के ज़माने में दोस्त और दुश्मन सबकी गतिविधियों पर आपकी नज़र होना ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि क्या आपके दोस्त को आज कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है या कहीं आपका दुश्मन बाजी न मार ले। किसका दिन आज कैसा है, नाम के पहले अक्षर से सब पता चल जाएगा। तो जिनके नाम का पहला अक्षर है ए, आज आपके सहकर्मी आपके पीठ पीछे किसी प्रकार की राजनीति करने की कोशिश करेंगे। बी, पढ़ाई के प्रति एकाग्रता में अड़चने आएंगी जिससे आप थोड़ा उलझन में रहेंगे। सी, घर का कोई काम बहुत दिनों से अधूरा पड़ा हुआ था, आज आप उसे पूरा करेंगे। डी, आज आप दोस्तों के साथ किसी एडवेंचर पर जा सकते हैं। ई, परिवार के लिए आज आप कपड़ों की खरीदारी करेंगे। एफ, व्यापार के सिलसिले में आज कोई बड़ी डील पक्की हो सकती है। जी, परिवार के साथ आज आप कहीं घूमने जाएंगे, वहां किसी दूर के रिश्तेदार से आपकी मुलाकात होगी। एच, आज परिवार में किसी बड़ी खुशखबरी से घर का वातावरण उत्साह से भर जाएगा। आई, आज जीवन साथी के साथ बातचीत करके आप अपने पुराने गिले शिकवे दूर करेंगे। जे, लव मेट्स को आज अपने माता पिता से विवाह के लिए अनुमति मिल सकती है। के, अचानक आपको कोई खुशखबरी मिलेगी, ये खबर आपके प्रमोशन की भी हो सकती है। एल, आज शिक्षक छात्रों को कुछ नया सिखाने समझाने की कोशिश करेंगे। एम, आज आप बहुत दिनों बाद जिम जाएंगे और खुद को फ्रेश महसूस करेंगे। एन, विरोधी आज मौके के तलाश में रहेंगे, भावनाओं में बहकर किसी को अपना सीक्रेट न बताएं।
ओ, आप एनिमल लवर हैं, इसलिए आज आप स्ट्रीट डॉग्स की सुरक्षा के लिए कुछ अच्छा करने की सोच सकते हैं। पी, आप आज किसी पुराने मित्र से मिलने उसके घर जाएंगे। क्यू, आज आप बैंक की तैयारी के लिए किसी अच्छे इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेंगे। आर, आज आप जो भी काम शुरू करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। एस, आप आज किसी आध्यात्मिक चर्चा में शामिल होंगे और वहां अपने विचार भी रख सकते हैं। टी, आज कार्यक्षेत्र में आप किसी सहकर्मी की मदद करेंगे जिससे उसकी आर्थिक समस्या दूर हो सकती है। यू, आपके घर कोई मांगलिक आयोजन होगा जिसमें आप अपने मित्रों को भी बुला सकते हैं। वी, आज आपकी मुलाकात अचानक किसी व्यक्ति से हो सकती है जिससे आपको व्यापार में लाभ होगा। डब्ल्यू, आपको प्रमोशन मिलने से घर में खुशी का माहौल रहेगा। एक्स, आप आज करियर काउंसलर से मिलेंगे, फोटोग्राफी में करियर से रिलेटेड डिस्कशन करेंगे। वाई, आप अपने करियर को लेकर कोई ठोस निर्णय ले सकते हैं। जेड, आज अपने पार्टनर के साथ शॉपिंग करने किसी मॉल में जाएंगे।
और अब बात आज के तीर्थ की। आज हम आपको कराने जा रहे हैं पुणे के प्राचीन डुल्या मारुति मंदिर के दर्शन। हनुमान जी को समर्पित यह मंदिर करीब 350 वर्ष पुराना बताया जाता है। इस मंदिर की स्थापना स्वामी श्री समर्थ रामदास जी ने की थी, जो छत्रपति शिवाजी के गुरु कहे जाते हैं। मंदिर में हनुमान जी की मूर्ति एक काले पत्थर पर अंकित है। हनुमान जी की मूर्ति के पास ही नवग्रह भी स्थापित किए गए हैं। मंदिर में एक पीतल का पुरातन घंटा लटका हुआ है, जिसके ऊपर शक संवत 1700 अंकित है। बजरंगबली के भक्तों में इस मंदिर को लेकर अपार श्रद्धा है। लोग दूर दूर से यहाँ दर्शन करने आते हैं। तो आप भी घर बैठे कीजिए इस अद्भुत हनुमान मंदिर के दर्शन। और अब बात सामुद्रिक शास्त्र की। सामुद्रिक शास्त्र में आज हम बात करेंगे शंकु के आकार के चेहरे वाले लोगों के बारे में। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार जिन लोगों का चेहरा शंकु के आकार का, यानी जिसमें चेहरे की आकृति ऊपर की तरफ से चौड़ी लेकिन नीचे की तरफ से सकरी या कहें बहुत कम चौड़ी होती है, आज हम उनके बारे में बात करेंगे। पंच तत्वों में से शंक्वाकार आकृति का संबंध अग्नि तत्व से माना जाता है, अतः ऐसे लोगों पर अग्नि तत्व का अधिक प्रभाव देखने को मिलता है। ये लोग गुस्सैल प्रवृत्ति के होते हैं, इनमें धैर्य बिल्कुल भी नहीं होता। ये छोटी छोटी चीज़ों पर बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं। हम कह सकते हैं कि ये लोग बहुत ही गर्म मिजाज के होते हैं, इसलिए इनके सामने कोई भी ऐसी बात करने से बचना चाहिए जिससे इन्हें गुस्सा आ जाए, क्योंकि अपने गुस्से में ये दूसरों को भी नहीं छोड़ते और इसका सीधा संबंध इनके रिश्तों पर पड़ता है। सामुद्रिक शास्त्र में ये थी चर्चा शंकु के आकार के चेहरे वाले लोगों के बारे में।
और अब बात अवॉइड ऑफ the day की, यानी आज आपको क्या नहीं खाना है। आज 21 नवंबर को कार्तिक शुक्ल पक्ष की नौवीं तिथि है। नौवीं तिथि में लौकी का सेवन करना निषिद्ध है। नौवीं तिथि आज देर रात 1:10 तक रहेगी। उसके बाद दशमी तिथि लग जाएगी, जो कि कल रात 11:04 तक रहेगी। दशमी तिथि में कलम्बी के शाक का सेवन नहीं करना चाहिए। कलम्बी एक पत्तेदार सब्जी है जो कि पानी के स्रोत के पास उगती है। इस तरह तिथि का समय जानकर आप अपने खाने का शेड्यूल बना सकते हैं। बाकी आप कुछ भी खाइए, पीजिए, मौज कीजिए। और चलते चलते आपको बता दूं कि कल आपका मनोबल बढ़ाने वाली दिशा है उत्तर पश्चिम। और अब वक्त है आज के टिप ऑफ the day का। आज कॉस्मेटिक का, सौंदर्य प्रसाधन का कोई सामान खरीदें। सारे दिन आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी। अपना राशिफल जानने के लिए लॉग ऑन करें www.indiatv.in और मुझसे व्यक्तिगत संपर्क करने के लिए फ़ोन करें 9971000226। bhavishyavani में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।